So hello guys, welcome back any video again with Hidden official. तो गाइस टाइटल और थंबनेल आप लोगों ने देख ही लिया होगा। तो भाई लोग आज के इस वीडियो में आप लोग को बताने वाले हो कि आप लोग diamond To Heroic kaise कर सकते हो अभी के टाइम में, because कि अभी के टाइम में हम लोग का न्यू सीजन आ चुका है जो कि है season number thirty B R rank का, जिसमें तुम्हारे भाई ने सिर्फ दो आवर के अंदर हीरोइक डन कर लिया है। और आप लोग को भी बताने वाला हूँ कि आप लोग दो घंटे के अंदर कैसे हीरोइक कर सकते हो, because इस वीडियो के अंदर सोलो का काफ़ी ओपी वाला टिप्स एंड ट्रिक आप लोग को बताया गया है। कुछ टिप्स तो ऐसे बताए गए हैं जिसके बारे में आप लोग को पता ही नहीं होगा। तो वीडियो को एंड तक देखना और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया हो तो फटाफट एक एक लाइक कर देना अपने भाई को मोटिवेट करने के लिए। और चैनल पे न्यू हो तो याद से सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पे सेट कर देना, because कि इस चैनल पे ऐसी ही टिप्स एंड ट्रिक वीडियोस मिलती रहती है। और भाई लोग अभी तक सेकेंड चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो जिसमें मैं गेम प्ले अपलोड करता हूँ ग्रैंड मास्टर का, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और काफ़ी सारे भाई लोग बोलते रहते हैं भाई Hidden भाई आपसे बातें करनी है, तो INSTAGRAM का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, फटाफट जाके फॉलो कर लेना। और जो भी आप लोग को बात करना है उधर मैसेज कर लेना। अगर आप लोगों को हीरोइक करना है कम टाइम में तो आप लोगों को तीन चीज़ें जरूर चेंज करनी पड़ेगी। पहला है कैरेक्टर कॉम्बिनेशन जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो चीज़ें तो आप लोग को पता ही है। दूसरा यहाँ पे लोड आउट और तीसरा यहाँ पे पेट का स्किल। ये तीनों चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारे गेम प्ले के लिए। बात करते हैं यहाँ पे लोड आउट का, तो लोड आउट में आप लोगों को रखना है बॉन फायर और बॉन टी, ये दोनों चीज़ काफ़ी आप लोगों को काम आएगा गेम के अंदर। अब बात करते हैं कैरेक्टर कॉम्बिनेशन का, तो कैरेक्टर कॉम्बिनेशन में आप लोग को यूज़ करना है मैक्सिम की एबिलिटी, उसके बाद आप लोग को यूज़ करना है राफेल की एबिलिटी जो कि काफ़ी काम आने वाला है आप लोग को किल्स निकालने में। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पे एक्टिव स्किल्स की, तो एक्टिव स्किल में आप लोग को यूज़ करना है के कैरेक्टर, फिर आप लोग को यूज़ करना है जोन सर्वाइविंग के लिए फॉर्ड कैरेक्टर। ये कैरेक्टर कॉम्बिनेशन काफ़ी ओपी है और इस कैरेक्टर कॉम्बिनेशन के साथ आप काफ़ी देर तक जोन में भी सर्वाइव कर सकते हो और काफ़ी सारे किल्स निकाल सकते हो। बात करते हैं यहाँ पे पेट का स्किल की, because की अभी के टाइम में हमारे फ्री फायर के अंदर काफ़ी सारे पेट है जिसमें बी आर रैंक के लिए पेट्स ढूंढना काफ़ी मुश्किल है। तो बात करते हैं दो पेट की। पहला हम लोग का फैल्को, अगर आप लोग के पास फैल्को है तो जरूर यूज़ करना because की one of the best pet है फैल्को। अब बात करते हैं यहाँ पे वेगर की, जो कि आप लोग के पास अवेलेबल जरूर होगा because ये फ्री में हम लोग को मिला था गैरीना के तरफ से। तो काफ़ी सारे भाई लोग ये कमेंट करते हैं कि भाई मेरे पास फैल्को नहीं है, तो आप लोग यहाँ पे यूज़ करना वेगर पेट, because की वेगर पेट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हम लोग को दो ग्लू बना के देता है जो कि काफ़ी हेल्प करते हैं। तो बात करते हैं तीन चीज़ों के बारे में, तो आप लोग को काफ़ी अच्छे से समझा दिया हूँ और ये तीन चीज़ें जरूर आप लोग फॉलो करना। सो वाले को बात करते हैं लैंडिंग के ऊपर। ये चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है because कि जब आप लोग अच्छी लैंडिंग करोगे तो आप लोग को अच्छा खासा लूट होगा, फिर आप लोग अच्छे खासे लूट के साथ अगर खेलोगे तो ईजिली हर एक गेम को बोया निकाल सकते हो। तो बात करते हैं लैंडिंग कैसे करें एक परफेक्ट सोलो के अंदर। यहाँ पे देख सकते हो मैं यहाँ पे सेंटोसा जाने वाला हूँ because की सेंटोसा प्लेन पाथ के ज़्यादा ना दूर है ना ज़्यादा नज़दीकी है, मिड रेंज में पड़ता है। और अभी के टाइम में काफ़ी सारे बंदे क्या करते हैं वो काफ़ी लॉन्ग रेंज चले जाते हैं, यानी कि काफ़ी सारे बंदे क्या करते हैं थाउजेंड मीटर दूर चले जाते हैं प्लेन पाथ कर, वहाँ जाके वो लूटते हैं। तो भाई लोग आप लोग वो चीज़ें नहीं करना है, आप लोगों को कोई मिड रेंज का देखना है। जैसे मैंने यहाँ पे सेंटोसा चुना और यहाँ पे मेरा सेंटोसा पे परफेक्ट लैंडिंग हो चुका है। और एक चीज़ हमेशा याद रखना कि फैल्को की एबिलिटी 600 मीटर तक काम करता है, अगर आपका प्लेस 600 मीटर दूर है प्लेन पाथ को तो जरूर आप लोग फैल्को की एबिलिटी यूज़ करना और 600 मीटर पे ही जंप करना प्लेन से, जिससे आप लोग का एक परफेक्ट लैंडिंग होगा। और परफेक्ट लैंडिंग होने के बाद आप लोग अच्छे से जानते हो कि एक अच्छा खासा लूट मिलता है और सेंटोसा पे कितना अच्छा खासा लूट मिलता है वो चीज़ तो आप लोग को अच्छे से पता ही है। सो वाले को बात करते हैं लूट के बारे में, because की लूट एक ऐसा चीज़ है जिसको आप लोग एक परफेक्ट लूट करते हो तो आराम से आप लोग गेम को बुया निकाल लेते हो या टॉप टू टॉप थ्री काफ़ी ईजी कर लेते हो। बात करते हैं लूट कैसे करें, कौन सा वेपन यूज़ करे, कितने मेडिकेट्स रखे, सारा का सारा चीज़ बता देता हूँ और सेम चीज़ आप लोग फॉलो करना। बात करते हैं यहाँ पे गन कॉम्बिनेशन का, तो गन कॉम्बिनेशन में आप लोग लॉन्ग रेंज में वुड पैकर, ए सी ए टी और यहाँ पे पाराफेल यूज़ करना, because की ये तीनों गन्स काफ़ी ओपी और एक्स्ट्रा में एक है एस के एस, अगर वो भी आप लोग को मिले तो यूज़ कर लेना। एस के एस अगर आप लोग को ना मिले तो वेंडिंग मशीन से बाई कर लेना, हंड्रेड कॉइन में एक मिल जाएगा। तो समझ सकते हो लॉन्ग रेंज के लिए काफ़ी तबाही गन है। अगर आप लोग के पास स्किन्स है तभी भी आप लोग ये यूज़ कर सकते हो, अगर आप लोग के पास स्किन्स नहीं है फिर भी आप लोग यूज़ ईजिली ये कर सकते हो। अब बात करते हैं शॉर्ट रेंज की, तो शॉर्ट रेंज में यहाँ पे यूएमपी के साथ जा सकते हो, because की यूएमपी काफ़ी ईजिली अवेलेबल हो जाता है हमारे गेम के अंदर और इसका स्किन सभी के पास है, because की जो डबल रेट ऑफ फायर वाला स्किन है और सभी भाई लोग को मिला है। अब बात करते हैं दूसरा जोन रोटेशन का, ये चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट है और जोन रोटेशन आप लोग को कब स्टार्ट करना है वो भी चीज़ें आप लोग को बता देता हूँ। जब आप लोग का फर्स्ट जोन स्टार्ट हो, अगर आप लोग फर्स्ट जोन के अंदर भी लूटना चाहते हो तो लूट सकते हो, because कि आप लोग को काफ़ी ज़्यादा कम डैमेज पड़ेगा। पहले तो यहाँ पे आप लोग का कैरेक्टर कॉम्बिनेशन काफ़ी सही बताया हूँ, जिससे आप लोग जोन भी सर्वाइव कर सकते हो और दूसरा जोन के अंदर किल्स भी निकाल सकते हो, तो काफ़ी सही कैरेक्टर कॉम्बिनेशन है। तो दो चीज़ें आप लोग को समझा दी हुई कैरेक्टर कॉम्बिनेशन का कहाँ कहाँ आप लोग के फ़ायदे हैं और दूसरा हमारा लूट, ये दोनों चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये दोनों चीज़ आप लोग को समझाना काफ़ी इंपॉर्टेंट था। सो वाले को बात करते हैं किल्स के बारे में। देख सकते हो इस घर में एक बंदा छिपा हुआ था जिसको मैंने लॉन्ग रेंज से काफ़ी ज़्यादा डैमेज कर दिया था। बारी है इस पे शॉर्ट रेंज से रश करके फिनिश करने का एक ट्रिक आप लोग को बता देता हूँ किसी भी बंदे पे रश करने के कि पहले उसको आप लोग लॉन्ग रेंज से डैमेज कर लो, फिर उसको क्लोज रेंज में जाके ईजिली फिनिश कर दो हेडशॉट मार के। और एक चीज़ आप लोगों ने यहाँ पे देखा कि यूएमपी से कितना अच्छा खासा रेड नंबर लग रहा है, तो सेम टू सेम चीज़ आप लोग को बता देता हूँ कि आप लोग भी यहाँ पे यूएमपी वेपन यूज़ कर सकते हो और ये जो भी आप लोग को वेपन कॉम्बिनेशन बताया था वो काफ़ी ओपी। अब बात करते हैं कि कभी कभी आप पे थर्ड पार्टी हो सकते हैं, आप भी किसी पे थर्ड पार्टी करना और कोई भी आप पे कर सकता है सोलो के अंदर। यहाँ पे देख सकते हो एक बंदा को सामने मार रहा था तभी मेरे ऊपर थर्ड पार्टी हो जाता है। इस बंदे को तो मैंने फिनिश कर दिया, लेकिन ये बंदा मेरे को काफ़ी ज़्यादा डैमेज कर दिया है और यही चीज़ आप लोग के साथ भी हो सकता है, आप लोग यहाँ पे मर सकते हो जिससे आप लोग का रैंक माइनस भी हो सकता है। तो आप लोग हमेशा याद रखना किसी बंदे को आप मार रहे हो तो अपने अगल बगल में देखते रहना कि आप पे ऊपर थर्ड पार्टी हो रहा है या नहीं हो रहा। अब लास्ट बंदा बचा हुआ था, यानी पीक के ऊपर लास्ट बंदा बचा हुआ था, यही एक बंदा था जिसके पास था मैग सेवन। एक चीज़ आप लोग को बता देता हूँ, किसी भी बंदे को अगर गन फायर करे, कोई सा भी गन हो, चाहे वो लॉन्ग रेंज हो शॉर्ट रेंज हो, तो उसके साउंड सुन के आप लोग पहचान जाना कि वो कौन सा गन यूज़ कर रहा है, because की शॉर्ट रेंज फाइट में वो चीज़ आप लोग को काफ़ी ज़्यादा फायदा करेगा।
सेम टू सेम मेरे को वही करता है। यहाँ पे जैसे ही उस बंदे पे फायर करा मेरे को पता चल गया था कि इसके पास मैक्स सेवन है और तभी मैं थोड़ा लॉन्ग रेंज में फाइट लेना स्टार्ट कर दिया था, यानी कि मिड रेंज में, और इसको फटाफट फिनिश करके फटाफट मेडी मारते हैं, फिर जोन में निकलते हैं। और जितने भी ट्रिक आप लोग को बता रहा हूँ सोलो का, तो हीरोइक करने में जरूर यूज़ करना। आप लोग का हीरोइक दो घंटे के अंदर कंप्लीट हो जाएगा अगर आप लोग डायमंड के ऊपर हो तो। और कभी कभी होता है हम लोग जोन के अंदर फंस जाते हैं, सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है जोन से बाहर निकलना। सेम टू सेम वही होता है। यहाँ पे देख सकते हो मेरे पे रस आ रहा था तीन चार बंदों का, दो बंदे जोन से बाहर फाइट कर रहे थे, एक बंदा मेरे पे रस करा, उसको मैं यहाँ पे फिनिश कर देता हूँ, तभी मेरे को सामने से शॉट पड़ना स्टार्ट हो जाता है। और यहाँ पे आप लोग का एक ही माइंड सेट रहना चाहिए कि पहले आप लोग किल निकालो, because की सोलो के अंदर और सीजन का स्टार्टिंग होता है ना तो आप लोग हीरोइक पे रहते हो, और हीरोइक करने के लिए और हीरोइक से आगे पुश करने के लिए आप लोग को किल का बहुत ज़्यादा जरूरत होता है। और टॉप फाइव भी कर लोगे तो आप लोग काफ़ी ईजिली हीरोइक के आगे प्लस कर सकते हो या हीरोइक कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो सामने एक बंदा भाग रहा था, उसको मैंने काफ़ी ज़्यादा डैमेज देके तो फिनिश कर दिया। अब बारी है जोन के अंदर जाना। यहाँ पे देख सकते हो एक बंदा भाग रहा था, उसको फटाफट फिनिश करता हूँ। यहाँ पे मेरे काफ़ी अच्छे खासे किल हो जाते हैं। अब मेरे को किल की तो जरूरत नहीं है, फटाफट बॉन फायर लगा लेता हूँ, जिससे मैं यहाँ से पोजीशन पॉइंट निकाल पाऊँ, यानी कि टॉप फाइव टॉप टू कर पाऊँ, जिससे हम लोग का पोजीशन पॉइंट का भी काफ़ी अच्छा खासा प्लस मिलेगा। अब बात करते हैं जोन के अंदर मैं यहाँ से पहुँच पाऊँगा या नहीं पहुँच पाऊँगा। देख सकते हो मैं फटाफट यहाँ पे बॉन फायर यूज करा, जिससे मेरा हेल्थ काफ़ी मेंटेन था। और यहाँ पे ऊपर से भी बंदा फायर कर रहा था, मेरे नीचे के भी साइड था। ये ऐसा सिचुएशन काफ़ी बार आता है सीएन के स्टार्टिंग में। और देख सकते हो ये बंदा के पास था शॉर्ट गन और मेरे पास हेल्थ नहीं था। फटाफट पहले मेडी मारते हैं और मेडी मार के इस पर रस करते हैं, लेकिन इसने नेट करा और नेट से थोड़ा सा मैं डैमेज होता हूँ। और देख सकते हो कितना ज़्यादा मेरे को डैमेज कर दिया शॉर्ट गन से, मेरे पास बेस्ट भी नहीं है और यहाँ पे मैं मर जाता हूँ, यानी कि टॉप फाइव में आने के बाद मैं मर जाता हूँ because की सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट था। लेकिन मैंने यहाँ पे सात किल निकल जाते हैं और सात किल निकलने के बाद मैं समझ सकता हूँ डायमंड टू हीरोइक करने में कितना अच्छा खासा प्लस लगेगा। देख सकते हो यहाँ पर मेरा इतना अच्छा खासा प्लस लगा हीरोइक के ऊपर। और यही ट्रिक आप लोग फॉलो करके डायमंड टू हीरोइक काफ़ी ईजिली पुश कर सकते हो और ये ट्रिक लगा के आप हीरोइक से भी आगे काफ़ी ईजिली पुश कर सकते हो। सो लोग होप करते हैं वीडियो आप लोग को काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। इतने सारे हीरोइक करने का टिप्स आप लोग को दे दिया हो, जरूर फॉलो करना और आप लोग ईजिली दो घंटे के अंदर हीरोइक कर पाओगे सीजन के स्टार्टिंग में। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इंस्टा पे याद से फॉलो कर लेना, बिकॉज के इंस्टा पे काफ़ी सारी चीज़ें आप लोग को स्टोरी में बताते रहता हूँ, तो याद से फॉलो कर लेना। और जिनको बातें करनी है तो आ जाना इंस्टा पे। और आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ध्यान रखना, बाय बाय।